नमस्कार स्वागत है आपका फिल्मी बीट में आपके साथ मैं हूँ दिपिका नेयाल क्या बॉलिवोड के किंग खान यानि शारु खान घमंडी है? क्या किंग खान एरोगेंट है? क्या सच मुझ ऐसा है? चलिए आज आपको बताते हैं कि शारु के फैंस का क्या सोचना है इस बारे में कुछ लकी फैंस जिन्हें किंग खान से मिलने का मौका मिला उन्होंने अपना अनुभव शेयर किया शारु की फैं क्रिदी तिरपाठी बताती है कि सितंबर 1937 में में BPSL कलोनी में शूटिंग चल रही थी शारु के साथ सुना ली जूही चावला महिश भट भी थे फिल्म थी डुबली केट मुझे कई स्टार से मिलने का मौका मिला लेकिन उन सब में डाउन टूर्थ शारुख खान ही थे वो कभी बच्चों को मना नहीं करते थे पोस्ट देने से वो हमेशा फोटो क्लिक करवाने के लिए तयार रहते थे अगर वो भीजी भी होते तो भी फोटो क्लिक करवाते जिस दौरान मैं उन से मिली उस वक शारुख काफी जादा व्यस थे लेकिन इसके बावजूद उन्होंने मेरे लिए समय निकाला जो मेरे लिए काफी बड़ी बात थी इसके लावा शारुख की एक और फैन ने बताया कि उन्हें एहमदाबाद में शारुख से मिलने का मौका मिला तब रावन की शूटिंग चल रही थी मैंने उनसे कहा कि मेरी मा उनकी बहुत बड़ी फैन है इसके बाद उन्होंने मेरी मा से बात की जो स्टार होने के बावजूद बहुत बड़ी बात थी इसके लावा रजशर्मा ने अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए कहा कि शारुख हैपी नियुएर की शूटिंग कर रहे थे मुझे उज़रान उनसे मिलने का मौका मिला वो जमीन से जुड़े हुए इंसान है उनमें एक अलग सी अनरजी है वो जिन्दगी को लेकर काफी पॉजिटीव रहते हैं शारुख के बारे में ऐसी कई सारी बाते हैं जो उनके फैंस ने शेयर की है वैसे ये बात सच है कि शारुख काफी डाउन टू अर्थ है वो अपने फैंस के साथ अपने दोस्त की तरह बिहेव करते हैं यही वज़ा है कि उनके घर के बाहर फैंस का हुजूम उमड़ा रहता है और वो फैंस से मिलने के लिए बाहर भी आते हैं शायद यही वज़ा है कि शारुख खान बॉलिवूड के किंग खान है उनकी जगा कोई नहीं ले पाया बैरहाल हमारे इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन पाकी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले